ओम श्यान्ती, 27 सप्टेंबर 2024 के इश्वर्य महावाक्य पहले सुनते हैं आज की मुरली से होमवर्ग बाबा ने कहा, यहां अलग-अलग होकर बैठना है अंग से अंग नहीं मिलना चाहिए क्योंकि हर एक की अवस्था में, योग में, रात दिन का फर्क है पहले-पहले शान्ती धाम को याद करो, तो चक्र भी याद आएगा बच्चे भूल जाते हैं, इसले घड़ी-घड़ी याद कराना पड़ता है हे मीठे-मीठे बच्चों, अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो, तो तुम्हारे पाप भस्म हो तुम बच्चे जानते होना, तो तुमको यहाँ बैठे दिल अंदर बड़ी खुशी होने चाहिए हम हैविन की स्थापना कर रही हैं प्रजा-पिता-प्रमा की संतान, भाई-बहन ठहरेना, फिर बाप समझाते हैं, भाई-भाई समझो कम बुद्धी वाले तो इतनी धार्णा कर ना सकी, इसलिए बाप कहते हैं, यह तो बहुत सहच है, अपने को आत्मा समझो, बेहद के बाप को याद करो और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से मुरली का सार, मीठे बच्ची, याद की मेहनत तुम सब को करनी हैं, तुम अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो, तो मैं तुम्हें सब पापों से मुक्त कर दूँगा प्रशन, सर्व की सद्गती का स्थान कोन सा है, जिसके महत्व का सारी दुनिया को पता चलेगा उत्तर, आबु भूमी है सब की सद्गती का स्थान, तुम ब्रमा कुमारिस के सामने ब्रेकेट में लिख सकते हो, यह सर्वोतम तीर्थ स्थान है सारे दुनिया की सद्गती यहां से होनी है, सर्व का सद्गती दाता बाप और आदम ब्रमा यहां पर बैच कर सब की सद्गती करती है आदम अर्थार्थ आदमी वह देवता नहीं है, उसे भगवान भी नहीं कह सकती ओम शान्ती, डबल ओम शान्ती, क्योंकि एक है बाप की, दूसरी है दादा की, दोनों की आत्मा है न, वह है परम आत्मा, यह है आत्मा, वह भी लक्षे बतलाते हैं, कि हम परमधाम के रहवासी हैं, दोनों ऐसे कहते हैं, बाप भी कहते हैं ओम शान्ती, ये भी कहते हैं ओम शान्ती, बच्चे भी कहते हैं ओम शान्ती, अर्थार्थ हम आत्मा शान्ती धाम की निवासी है, यहां अलग-अलग होकर बैठना है, अंग से अंग नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि हरे की अवस्था में योग में रात दिन क प्रण्तु फर्क तो प्रदान और जो याद करते हैं वह हो गई पुन्य आत्मा सतो प्रदान बहुत फर्क हो गया ना घर में भल इकठे रहते हैं प्रंतु फर्क तो पड़ता है ना इसले ही तो भागवत में आसूरी नाम गाई हुई है इस समय की ही बात है बाप बैच बच्चों को समझाते हैं यह है इश्वर्य चरित्र जो भक्ती मार्ग में गाती हैं सत्यूग में तो कुछ भी याद नहीं रहेगा सब भूल जाएंगी बाप अभी ही शिक्षा देती हैं सत्यूग में तो यह बिलकुल भूल जाते हैं फिर द्वापर में शास्त्र आदी बनाती हैं और कोशिश करते हैं राजयोग सिखलाने की प्रन्तु राजयोग तो सिखला ना सके वह तो बाप जब सम्मुख आती हैं तब ही आकर सिखलाते हैं तुम जानते हो कैसे बाप रा पाजयोग सिखलाते हैं फिर 5000 वर्ष बाद आकर ऐसे ही कहेंगे मीठे मीठे रुहानी बच्चों ऐसे कभी भी कोई मनुश्य मनुश्य को कहना सकें ना देवताइं देवताओं को कह सकते हैं एक रुहानी बाप ही रुहानी बच्चों को कहते हैं एक बार पार्ट बजाया फि क्योंकि फिर तुम सेडी उतरते हो ना, तुम्हारी बुद्धी में अब आदी मध्य अंत का राज है, जानते हो वह है शांती धाम अत्वा परम धाम, हम आत्माएं भिन भिन धर्म की सब नंबर वार वहां रहती हैं, निराकारी दुनिया में, जैसे स्टार्स देखते हो ना, कैसे खड़े हैं, कुछ देखने में नहीं आता, उपर में कोई चीज नहीं है, ब्रम तत्व है, यहां तुम धर्ती पर खड़ी हो, यह है कर्म छेत्र, यहां आकर शरीर लेकर कर्म करती हो, बापनी समझाया है, तुम जब मेरे से वर्सा पाते हो, तो 21 जनम तुम्हारे कर् नहीं होता है, वह है ईश्वरिय राज्य, जो अब ईश्वर स्थापन कर रही है, बच्चों को समझाते रहते हैं, श्यू बाबा को याद करो, तो स्वर्ग के मालिक बनो, स्वर्ग श्यू बाबा ने स्थापन किया ना, तो श्यू बाबा को और सुकधाम को याद करो, पह प्रतिग्या करते हैं तुम याद करेंगे तो पापों से मुक्त करूंगा बापी पतित पावन सर्व शक्ति मान अथोरिटी है उनको वर्ल्ड आलमाइटी अथोरिटी कहा जाता है वे सारे सर्ष्टी के आदी मद्य अंध को जानती है वेदो शास्त्रों आदी सबको जानती है तब तो कहती है इन में कोई सार नहीं है गीता में भी कोई सार नहीं है भल वे सर्व शास्त्र मैं शिरोमनी है माई बाप बाकी सब हैं बच्ची जैसे पहले पहले प्रजापिता ब्रह्मा है बाकि सब बच्चे हैं प्रजापिता ब्रह्मा को आदम कहते हैं आदम माना आदमी मनुष्य है ना तो इनको देवता नहीं कहेंगी एडम को आदम कहते हैं भगत लोग ब्रह्मा एडम को देवता कह देते बाप बैट समझाते हैं, एडम अर्थार्थ आदमी, ना देवता है, ना भगवान है, लक्षमी नारायन है देवता, दीटिजम है पैराडाइस में, नई दुनिया है न, वह है वंडर ओफ्ती वर्ल्ड, बाकी तो वह सब है माया के वंडर, द्वापर के बाद माया के वंडर होती है, इश्वर ये वंडर है, हैविन, स्वर्ग, जो बाप ही स्थापन करते हैं, अभी स्थापन हो रहा है, ये जो देलवाडा मंदिर है, इसके वैल्यूज का किसको भी पता नहीं है, मनुष्य यात्रा करने जाते हैं, तो सबसे अच्छा तीर्थ स्थान यह है, तुम लिखते हो ना, ग्रमा कुमारी इश्वर्य विश्व विद्याले आबू पर्वत, तो ब्रेकट में ये भी लिखना चाहिए, सर्वोतम तीर्थ स्थान, क्योंकि तुम जानते हो सर्व की सद्गती यहां से होती है, ये कोई जानते नहीं, जैसे सर्व शास्त्र में शिरोमन गीता है, वैसे सर्व तीर्थों में स्रेष्ट तीर्थ आबू है, तो मनुष्य पढ़ेंगे अटेंशन जाएगा, सारे वर्ल्ड के तीर्थों में यह है सबसे बड़ा तीरत, जहां बाप बैट सबकी सद्गती करती हैं, तीर्थ तो बहुत हो गई हैं, गांदी की समाधी को भी तीर्थ समझती हैं, सब जाकर वहां फूला दी चड़ाते हैं, उनको कुछ पता नहीं है, तुम बच्चे जानते हो ना, तो तुमको यहां बैठे दिल अंदर बड़ी खुशी होनी चाहिए, हम हैविन की स्थापना कर रहे हैं, अब बाप कहती हैं, अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, पढ़ाई भी बहुत सहज है, कुछ भी खर्चा नहीं लगता है, तुम्हारी मम्मा को एक पाई का खर्चा लगा, बिगर कोडी खर्चा पढ़कर कितना होश्यार नमबर वन बन गई, राजयोगिन बन गई ना, मम्मा जैसी कोई भी नहीं निकली है देखो, आत्माओं को ही बाब बैठ पढ़ाते हैं, आत्माओं को ही राजय मिलता है, आत्मा ने ही राजय गवाया है, इतनी चोटी सी आत्मा कितना काम करती है, बुरे ते बुरा काम है विकार में जाना, आत्मा 84 जन्मों का पार्ट बजाती है, चोटी सी आत्मा में कितनी ताकत है, सारे विश्यो पर राज्य करती है, इन देवताओं की आत्मा में कितनी ताकत है, हर एक धर्म में अपनी अपनी ताकत होती है ना, क्रिश्चन धर्म में कितनी ताकत है, आत्मा में ताकत है, जो शरीर द्वारा कर्म करती है, आत्मा ही यहां आकर इस कर्म छेत्र पर कर्म करती है वहां बुरा कर्तव्य होता नहीं आत्मा विकारी मार्ग में जाती ही तब है जब रावन राज्य होता है मनुष्य तो कह देते विकार सदैव हैं ही तुम समझा सकती हो वहां रावन राज्य ही नहीं तो विकार हो कैसे सकती वहाँ है ही योगबल भारत का राजयोग मशूर है बहुत सीखना चाते हैं प्रंतु जब तुम सिखलाओ औरों को तो कोई सिखला ना सके जैसे महरिशी था कितनी मैनत करता था योग सिखलाने के लिए प्रंतु दुनिया थोड़ी जानती कि ये हट्योगी राजयोग कैसे सिखलाएंगे चिन्मियानंद के पास कितने जाती हैं एक बार वे कह दे कि सचमूच भारत का प्राचिन राजयोग सिवाए बिके के कोई समझानी सकते हैं तो बस प्रंतु ऐसा काईदा नहीं है जो अभी यह आवाज हो सब थोड़ी समझेंगे बड़ी मेहनत है महिमा भी होगी पिछाडी में कहते हैं न अहो प्रभू, अहो शिवबाबा आपकी लीला अभी तुम समझते हो तुम्हारे सिवाए बापको सुप्रीम बाप सुप्रीम टीचर सुप्रीम सत्गुरू और कोई समझते नहीं यहां भी बहुत हैं जिनको चलते चलते माया हैरान कर देती है तो बिल्कुल बेसमझ बन पड़ती है बड़ी मंजिल है युद का मैदान है इसमें माया विघन बहुत डालती है वो लोग विनाश के लिए तयारी कर रहे है तुम यहां पांच विकारों को जीतने के लिए पुरुशार्ट कर रही हो तुम विजय के लिए वे विनाश के लिए पुरुशार्ट कर रही है दोनों काम इकठा होगा ना अभी टाइम पड़ा है, हमारा राज्य थोड़ी स्थापन हुआ है, राजाएं प्रजा अभी सब बनने हैं, तुम आधा कल्ब के लिए बाप से वर्सा लेते हो, बाकी मोक्ष तो कोई को मिलता नहीं, वह लोग भल कहते हैं फलाने ने मोक्ष को पाया, मरने के बाद उनको थ शरीर छोडते हैं, वह फिर दूसरा शरीर जरूर लेंगे, मोक्ष पानी सकते, ऐसे नहीं कि बुद बुदा पानी में लीन हो जाता है, बाप कहते हैं, यह शास्त्र आदी सब भक्ति की सामगरी है, तुम बच्चे समुक सुनते हो, गर्म गर्म हल्वा खाते हो, सबसे जास गर्म हल्वा कौन खाते हैं, ब्रह्मा, यह तो बिलकुल उनके बाजु में बैठे हैं, जट सुनते हैं, और धारन करते हैं, फिर यही उच्च पद पाते हैं, सुक्ष वतन में, वैकुंट में इनका ही साक्षातकार करते हैं, यहां भी उनको ही देखते हैं इन आखों से, बाप पढ़ाते तो सबको हैं, बाकी है याद की मेहनत, याद में रहना जैसे तुमको difficult लगता है, वैसे इनको भी, इसमें कोई कृपा की बात नहीं, बाप कहते हैं, हमने लोन लिया है, उनका हिसाब किताब दे देंगे, बाकी याद का पुरुशार्थ तो इनको भी करना है, समझता भी हूँ, बाजू में बैठा है, बाप को हम याद करते फिर भी भूल जाता हूँ, सबसे जास्ती मेहनत इनको करने पड़ती है, युद के मैदान में, जो महारती पहलवान होते हैं, जैसे हनुमान का मिसाल है, तो उनके ही माया ने परिक्षा ली, क्योंकि वह माहवीर था न, जितना जास्ती पहलवान, उतना जास्ती माया परिक्षा लीती है, तुफान जास्ती आते हैं, बच्चे लिखते हैं, बाबा हमको यह यह होता है बाबा कहती हैं यह तो सब कुछ होगा बाबा रोज समझाते हैं खबरदार रहना लिखते हैं बाबा माया बहुत तुफान लाती है कोई-कोई देह अभिमानी होते हैं तो बाबा को बतलाते नहीं है तुम अभी बहुत अकलमंद बनती हो आत्मा पवित्र होने से फिर शरीर भी पवित्र मिलता है आत्मा कितना चमतकारी हो जाती है पहले तो गरीब ही उठाती है बाप भी गरीब निवास गाया हुआ है बाकी तो वो लोग देरी से आएंगे तुम समझते हो जब तक भाई बहन नहीं बने हैं तो भाई भाई कैसे बनेंगे प्रजापिता ब्रह्मा की संतान तो भाई बहन ठहरे न फिर बाप समझाते हैं भाई भाई समझो यह है पिछाडी का संबंद फिर उपर भी भाईयों से जाकर मिलेंगे फिर सत्युग में नया संबंद शुरू होगा वहाँ पर साला, चाचा, मामा, आदी बहुत संबंद नहीं होते संबं बहुत हलका होता है फिर बढ़ता जाता है अब तो बाप कहते हैं भाई बेहन भी नहीं भाई भाई समझना है नाम रूप से भी निकल जाना है बाब भाईयों आत्माओं को ही पढ़ाते हैं प्रजापिता ब्रह्मा है तब भाई बहन है ना स्रिक्रिश्न तो खुद ही बच्या है मैं कैसे भाई भाई बनाएंगे गीता में भी यह बाते नहीं है यह है बिलकुल न्यारा ग्यान ड्रामा में सब नूद है एक सेकिंड का पार्ट ना मिले दूसरे सेकिंड से कितने मास, कितने घंटे, कितने दिन पास होने है फिर पाँच जार वर्ष के बाद ऐसे ही पास होंगे कम बुद्धी वाले तो इतनी धार्णा कर ना सकी इसलिए बाप कहते हैं यह तो बहुत सहज है अपने को आत्मा समझो बेहद के बाप को याद करो पुरानी दुनिया का विनाश भी होना है बाप कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जबकि संगम है तुम ही देवी देवता थे यह जानते हो जब इनका राज्य था तब और कोई धर्म नहीं था अबे तो इनका राज्य है नहीं अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद, प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते जी धाना के लिए मुख्य सार पहला पोइंट अब पिछाडी का समय है वापिस घर चलना है इसलिए अपनी बुद्धी नाम रूप से निकाल देनी है हम आत्मा भाई भाई हैं यह अभ्यास करना है दे अभिमान में नहीं आना है दूसरा पोइंट हर एक की अवस्था और योग में रात दिन का फर्क है इसलिए अलग-अलग होकर बैठना है अंग-अंग से ना लगे पुन्य आत्मा बनने के लिए याद की मेहनत करनी है वर्दान बाप के प्यार में अपनी मूल कमजोरी कुर्बान करनी वाले ग्यानी तू आत्मा भव विस्तार बाप दादा देखते हैं कि अभी तक पाँची विकारों के व्यर्थ संकल्ब मैजोरिटी के चलती है ज्यानी आत्माओं में भी कभी-कभी अपनी गुण वाविशेश्ता का अभिमान आ जाता है हर एक अपनी मूल कमजोरी वा मूल संसकार को जानता भी है उस कमजोरी को बाप के प्यार में कुर्बान कर देना यही प्यार का सबूत है स्नेही वा ग्यानी तु आत्माओं बाप के प्यार में व्यर्थ संकल्पों को भी नियोच्छावर कर देती है स्लोगन स्वमान की सीट पर स्थित रहे सर्व को सम्मान देने वाले माननिय आत्मा बनो अच्छा, ओम श्यांती